इस तरीके से जब भी आपको कोई क्वेश्चन दिया जाएगा, अपॉन में रूट में वैल्यूज दी है और आपसे आंसर पूछा है, तो चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। आपको कैसे करना है, आपको जो वैल्यू नीचे दी गई है उस वैल्यू को देखना है कि वो लगातार तो नहीं है। जैसे नौ और आठ लगातार होते हैं, नौ के पहले आठ आता है, तो अगर इनका डिफरेंस एक है तो आपका आंसर हमेशा इन्हीं वैल्यूज में होगा, लेकिन अगर नीचे माइनस है तो ऊपर प्लस आएगा और प्लस है तो माइनस आएगा। यहाँ माइनस था तो हमारा आंसर हो जाएगा प्लस में, तो हमारा आंसर हो जाएगा रूट नौ प्लस रूट आठ। इस तरीके से आपको ऑप्शन में दे सकता है। अगर ऐसे नहीं दिया तो फिर ऐसे देगा जैसे हमें ऑप्शंस दिए हुए हैं। ये आया हुआ क्वेश्चन है तो इसलिए मैंने एज इट इज लिखा है। नौ जो होता है उसका रूट जब हम करते हैं तो तीन आता है, प्लस आठ को हम लिख सकते हैं दो दूनी चार दूनी आठ, दो का पेयर बन के एक दो बाहर आ जाएगा तो आपका आंसर हो जाएगा तीन प्लस दो रूट दो। इस तरीके से आप इस आंसर को निकाल सकते हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा ये फर्स्ट वाला तीन प्लस दो रूट दो। लाइक दिस इन क्वेश्चंस को आप विद इन सेकेंड्स कर सकते हैं जब आपको इनकी प्रैक्टिस हो जाएगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू ट्रिक्स के साथ।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.